जै स्रेडा मेरे प्यारे दोस्तों और भाईयों बेहनों आज की वीडियो में मैं ब्रेंदर गड़ी आपका स्वागत करता हूँ इंडिया के फस्ट एनस के मेंबर्शिप चैनल में जी हाँ आज की वीडियो में आज की तोतित पे आगे बढ़ने से पहले आप के लिए जरूरी जानकारी इस नमबर को आप सेब कर लीजिए क्योंकि आपको इसकी जोगत पढ़ सकती है एनस लेटेट आपकी कोई भी प्रेशानी हो नेम करेक्शन ट्योसी प्रावलम एड्मिशन प्रावलम डॉक्मेट मिसिंग घर बैठे आप जानकारी ले सकते हैं इस नमबर पे आप कॉल करके एक कॉल से आप घर बैठे जानकार ले सकते हैं औरन के लास एड्मिशन कंसेट्रेशन सभी के लिए यही नमबर है आप मुझसे जरूर कॉंटेक करें आगे बढ़ते हैं जैसे कि आपके लिए आसान नहीं है भारत के कोने कोने से तो घर बैठे आपके काम को लेके जिस तरीके से लगाता है दो सालों से मैं आ पर आपको मिलेगा फिरी राइब के लास रात को आठ बजे मंडे टू सेटरड़े चले जल्दी से हम अपनी वीडियो में अपने टॉपी की तरफ लोट आते हैं यह जो आपका हॉल टिकट है प्रेक्टिकल एक्जाम के लिए यह मार्च के फर्स्ट बीक में अपलोड हो ज ले जाके ईनि जो आपका ऐसे सांथ मिले जाएंगे और आप झो है अपने स्टडि सेंटर पर जाके अपने रिचाम लेंगे owners के बीच में यहाँ एक्सारे सब्जेक्ट है जिसको मेंने गया है ये सारे subjects जिनके हैं उनके 14 से 19 मार्ज के बीच में होंगे जो 12th class वाले student है वही अगर जो 10th class के student है secondary को 10th class बोला जाता है तो जो secondary के students हैं वो आपका जो है उनके इतने subjects के practical होंगे आप इसके आगे बात चले 21 मार्ज से लेके 26 मार्ज तो इसके बीच में जो है आपका ये इतने जो subjects हैं ये है बार्वी वालों के और इतने subjects जो हैं इनके practical होंगे ये आपका होगा जो 10th class के हैं यहाँ पे आपको ध्यान रखने वाली बात ये है कि यहाँ पे जैसे का अगर इसमें हम देखे अब वहाँ पर जाके आपको confirm करना है कि सर मेरे practical जो भी आपके है वो बताना है उनको और उनसे एक date पूछ लेनी है कि इस बीच में कब आना है तो ये सारी जानकारी आप समझ गए इसी तरीके से ठीक यहाँ भी करना है या यहाँ भी करना है बज में आगे इतना तो इस वीडियो को शेयर कर दो अपने तक ही मत रखो और कोई भी प्रिशान नहीं हो मेंबर्शिप को जरूर जोइन कर लेना चलिए चल रही है जोइन कर लो क्योंकि पढ़ना अब आपके लिए जरूरी है वाली किलास और रिकॉर्डेट वाली किलास पीडियो नोट से बच क्योंकि पढ़ना और सीख़ना जरूरी है क्यूकि आपके फ्यूचर के मैटर है ठीक है पर वॉचिंग जैष च्रिए रह